मित्रों, जिस युग में अर्जुन को हराना मुश्किल था, उस युग में अर्जुन को उसके बेटे ने कैसे मार दिया, आइए देखते हैं। जब बभ्रुवाहन ने सुना उसके पिता आए हैं तो वह बहुत सा धन लेकर नगर से बाहर आया। बभ्रुवाहन को बिना शस्त्र के देख अर्जुन कुपित होकर बोले, बेटा, ये तेरा ढंग ठीक नहीं है, तू मुझसे युद्ध क्यों नहीं करता? उलूपी के कहने पर बभ्रुवाहन युद्ध के लिए तैयार होता है। फिर अर्जुन और बभ्रुवाहन में युद्ध शुरू होता है। कुंती कुमार अर्जुन बेटे के पराक्रम से बहुत प्रसन्न थे, इसलिए वे बभ्रुवाहन को अधिक पीड़ा नहीं देते थे। इसका मतलब अर्जुन अपनी पूरी शक्ति के साथ युद्ध नहीं कर रहे थे। तब बभ्रुवाहन ने पिता की छाती में एक बाण से गहरा आघात किया, जिससे घायल हो अर्जुन मूर्छित होकर पृथ्वी पर गिर पड़े और बभ्रुवाहन भी मूर्छित हो गया, क्योंकि वह भी अर्जुन के बाणों से घायल हो चुका था। थोड़ी देर में बभ्रुवाहन होश में आकर अपने पिता की हत्या पर शोक करने लगा। फिर नागकन्या उलूपी ने संजीवनी मणि का स्मरण किया। उलूपी ने कहा, बेटा बभ्रुवाहन, उठो, शोक न करो। ये अर्जुन तुम्हारे द्वारा पराजित नहीं हुए हैं, ये तो मनुष्यों और इंद्र सहित संपूर्ण देवताओं के द्वारा भी अजेय है। ये मैंने मोहिनी माया दिखलाई है, ये महात्मा नर अविनाशी है, इन्हें इंद्र भी जीत नहीं सकते। उलूपी ने अर्जुन के मृत्यु का कारण बताते हुए कहा, वसुओं को लगता था कि अर्जुन ने शिखंडी की आड़ में भीष्म को मारा है, इसलिए माता गंगा और वसुओं ने अर्जुन को श्राप दिया था। जब बभ्रुवाहन अर्जुन को अपने बाणों द्वारा पृथ्वी पर गिरा देगा, तब वो हमारे श्राप से मुक्त हो जाएंगे। इसलिए मैंने आपको उस श्राप से मुक्ति दिलाने के लिए ऐसा किया है।